नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल keystosuccess में। आज हम sociology ki book का रिव्यू करेंगे जो MPPSC mains 2020 के लिए कितनी लाभकारी है वो आपको ये वीडियो देखने के बाद पता चल जाएगा कि ये बुक लेना है आपको या नहीं लेना है या फिर किसी और की बुक लेना है। ठीक है, तो इस इसके अंदर का जितने भी यूनिट है सबके बारे में थोड़ा थोड़ा बता दिया जाएगा और क्या विशेषता है इस बुक की वो खासकर आपको बताया जाएगा। तो इससे क्या होगा कि आपके दिमाग में जो भी डाउट है, और ये है कि दो सौ ढाई सौ रुपये खर्च करने पड़ते हैं बुक, और फिर उसके बाद आपको पता चलता है कि बुक अच्छी नहीं है तो आपका पैसा वेस्ट हो जाता है ना। तो कोशिश करेंगे कि हर एक topic के ऊपर इसके ऊपर कवर कर ले, ताकि आप जो पैसा लगाने वाले हैं इसमें दो सौ ढाई सौ रुपये वो आपको वैल्यूएबल हो। ठीक है, तो लेना है या नहीं लेना है उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखिएगा, और अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को Subscribe कर लेना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो इसकी विशेष सूची देख लेते हैं पहले कि 2020 का जो सिलेबस है उसमें जितने भी topic दिए हैं वो कवर है कि नहीं। तो उन topic के हिसाब से बता दूं कि एक एक topic के ऊपर इन्होंने अच्छे से तीस तीस दस दस बीस बीस पेजेस में लिखा हुआ है कि क्या है क्या नहीं है, और उससे संबंधित जितने भी प्रश्न हैं वो सभी बताए गए हैं। ठीक है, तो इसमें देख लेते हैं सिलेबस में कौन कौन से topic दिए थे और उसके सब topic कौन कौन से थे वो सब लिखा हुआ है। samajshastra का परिचय, सामाजिक समरसता, सभ्यता एवं संस्कृति, वर्ण व्यवस्था, आश्रम व्यवस्था, पुरुषार्थ चातुष्टय, संस्कार, धर्म, विवाह, प्रसार, शिक्षा, ग्रामीण विकास एवं स्वयं सेवा संगठन, सामुदायिक विकास कार्यक्रम, कुटुंब न्यायालय और मध्य प्रदेश की जनजातियाँ, है ना। तो मध्य प्रदेश की जनजातियाँ से संबंधित तो डाटा आपके पास ऑलरेडी पहले से ही होगा, आपके पास बहुत सारी बुक होगी, ऑथेंटिक बुक से पढ़ना पड़ेगा आपको। अभी जो पेपर हुआ है उसको देख करके समझ जाएंगे आप कि कितना डिटेल में आपको पढ़ने की ज़रूरत है। तो उपकार की होगी तो ठीक है, उपकार की हो सकती है, पुणेकर की जो फैक्चुअल है वो तो होना ही चाहिए। इसके साथ ही आपके पास हिंदी ग्रंथ अकेडमी की अगर आप लेना चाहते हैं जो लेटेस्ट अभी लॉन्च हुई है तो वो भी ले सकते हैं। ठीक है, तो इसके बारे में देख लेते हैं कि क्या इन्फॉर्मेशन दी हुई है इन्होंने। कि पहले ही topic ले लेते हैं कि samajshastra. तो samajshastra के बारे में इन्होंने क्या क्या बताया है उसी में इसमें इन्होंने एक बॉक्स में डिनोट करके बता दिया क्या कि हम इस यूनिट में क्या क्या पढ़ेंगे। जैसे कि samajshastra का अर्थ क्या होता है, उसकी परिभाषा, उसकी प्रकृति, उसका महत्व क्या होता है, समाज समाज का अर्थ और उसकी परिभाषा देखी जाएगी कि समाज क्या है, भारतीय समाज और जो पश्चिमी समाज है उसमें क्या अंतर है, क्या होता है क्या नहीं होता है। ठीक है, समाज की विशेषताएं देखेंगे, फिर उसका तत्व और उसके प्रकार देखेंगे, फिर उसका तो कुछ स्मरणीय तथ्य है वो देखेंगे और संभावित प्रश्न है। तो ये जो संभावित प्रश्न है वो दिए गए हैं 3 मार्कर, 5 मार्कर, 11 मार्कर के हिसाब से। तो आप उनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, या फिर आप जब भी नोट्स बनाएंगे तो नोट्स में 3 मार्कर, 5 मार्कर जितने भी इन्होंने पीछे दिए हुए हैं उसको लिख लीजिएगा। कंटेंट तो अवेलेबल है यहाँ से, है ना, तो उसको आप लिख लेंगे। तो देख लेंगे। तो इन्होंने सीधा samajshastra को लेकर के अच्छे से एक्सप्लेन किया है। उसमें पर्टिकुलर किसी अगर राइटर का नाम चाहिए तो राइटर का नाम भी लिखा हुआ है, उसकी बुक भी लिखी गई है और उसके बारे में इन्फॉर्मेशन भी है कि क्या है। जैसे ये फादर ऑफ सोशियोलॉजी कौन है, अगस्त काम है ना, अगस्त काम थे जो कि फ्रांस के थे, तो उनके बारे में लिखा हुआ है। और इसके अलावा क्या है, कई बार क्या होता है आपको पता है कि एक सीधा कोड दे दिया जाता है किसी के बारे में और उसे संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए ऐसा बोल दिया जाता है। तो जैसे samajshastra प्रधानतः सामाजिक संबंधों एवं कृत्यों का अध्ययन है, इस पर चर्चा कीजिए। तो किसने बोला था, सबसे पहले आपको आंसर स्टार्ट करना पड़ेगा मैक्स वेबर के अनुसार। फिर उसके बाद आप उसको एक्सप्लेन करेंगे पाँच मार्कर के हिसाब से अगर आ गया तो, है ना। तो इसके हिसाब से इन्होंने बहुत अच्छा दिया हुआ है। तो इतनी समझ तो आपको डेवलप हो जाती है ये बुक पढ़ने के बाद कि आप किसी भी आंसर को लिख सकें। फिर उसका जब भी आप पढ़ रहे हैं तो इस टाइप की चीज़ें जैसे कभी होती है आपके पास समाज, जैसे samajshastra की प्रकृति पढ़ रहे हैं तो आप इसके अंतर्गत आप जैसे पढ़े थे तो आपने क्या देखा था कि सार इसमें लक्षण लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो आप samajshastra में कौन कौन से लक्षण पाए जाते हैं वो सभी यहाँ से मिल गए। थ्री मार्क के हिसाब से आपको वस्तुनिष्ठता, सत्यपनीयता, निश्चितता, कार्य कारण, संबंध, सामान्यीकरण, पूर्वानुमान, अनुभाविकता, सार्वभौमिकता, ये सब लक्षण पाए जाते हैं samajshastra में, ठीक है। तो ऐसा आप जब पढ़ेंगे तो आपको यहाँ से कोशिश करना है कि अपने दिमाग में एक चीज़ डाल के रखिए कि आपको जो भी क्वेश्चन, जो भी डाटा पढ़ रहे हैं यहाँ से, जो भी इन्फॉर्मेशन पढ़ रहे हैं वो थ्री मार्कर, फाइव मार्कर और इलेवन मार्कर के हिसाब से पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसी हिसाब से आपको नोट्स भी बनाने हैं। ऐसा ना हो कि आप दो दो तीन तीन पेजेस में नोट्स बना रहे हैं एक एक topic का, तो नुकसान हो जाएगा, क्योंकि लास्ट टाइम आप रिवीजन नहीं कर पाएंगे और फिर सिनॉप्सिस भी नहीं बना पाएंगे। तो सिनॉप्सिस सभी से बनाइए, कोशिश कीजिए कि पर्टिकुलर topic को थ्री मार्कर, फाइव मार्कर, इलेवन मार्कर के हिसाब से ही तैयार कीजिए, ठीक है। और ऐसे तैयार कीजिए कि जो topic दिया है उसके अंदर का कोई भी topic उससे सब topic छूटे ही नहीं, ठीक है। तो samajshastra का महत्व दे दिया, तो samajshastra का सैद्धांतिक महत्व क्या है उसके ऊपर फाइव मार्कर में पूछ लेंगे, तो ये तीन चार पॉइंट आप बता सकते हैं। तो ये ऐसे इन्होंने दिया है जो कि मुझे अच्छा लगा, काफ़ी अच्छा लगा। आपको जो दृष्टि की मैक्स दृष्टि की जो बुक मिलती है उसमें भी ऐसे ही कुछ दिया होता है, लेकिन इतना टू द पॉइंट नहीं दिया होता, उसमें काफ़ी बड़ा दिया हुआ होता है ना। तो उसके ऊपर भी कोशिश करेंगे हम एक वीडियो डालने की, ठीक है। तो अभी तो इसी को देख लेते हैं। फिर उसके बाद ये समाज के बारे में बताया इन्होंने, फिर समाज की विशेषता बताई है, ये फ्लो चार्ट बना दिया इन्होंने, ठीक है। तो इसी हिसाब से आपको मेंस में भी लिखना है, कोशिश करना है इलेवन मार्कर के हिसाब से अगर समाज क्या है, समाज की विशेषता बता करके भारतीय समाज में पश्चिमी समाज की कौन कौन सी विशेषताएं शामिल की गई है उसके ऊपर थोड़ा सा प्रकाश डालिए। तो उस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो उसमें आपको इस टाइप से लिख सकते हैं, ऐसा फ्लो चार्ट बना सकते हैं, ठीक है। फिर उसके क्या है, समाज के तत्व बता दिए, तो इसी टाइप से आपको मेंस में भी लिखना होता है। समाज के तत्व, ये ऐसा पेज हो गया, ये पेज है मान लीजिए, तो आप यहाँ पे कॉर्नर में डालिए समाज के तत्व, बॉक्स बनाइए और यहाँ पे एरो एरो मार के आप यहाँ पे चार पाँच पॉइंट डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका आराम से बन जाएगा। और इसी टाइप से आपको नोट्स भी बनाना है। आप क्या है कि पहली बात तो ये बुक को पढ़िए, रीडिंग डालिए अपने दिमाग में, उसके बाद अंडरस्टैंडिंग लेवल बनाइए अपना पर्टिकुलर topic को लेकर के। जब topic को लेकर के आपकी अंडरस्टैंडिंग समझ बढ़ जाएगी ना, तो आपको क्या होगा कि जो सिर्फ इतना फ्लो चार्ट बना हुआ है, इतना ही अगर आप नोट्स में भी डाल के रखेंगे तो इससे आप पकड़ लेंगे कि आपको रीतियाँ के अंदर क्या लिखना है, कार्य प्रणाली के अंतर्गत क्या लिखना है, कि संस्थाओं का निर्माण कैसे होता है समाज की और वे क्या कार्य करती है। कभी कभी संस्थाएँ सकारात्मक नकारात्मक भी होती है, जैसे खाप पंचायत नकारात्मक संस्था हो जाएगी जो कि समाज को अपने हिसाब से चलाने का प्रयास करती है, है ना। तो इस टाइप की आपको चीज़ें खुद ही डेवलपमेंट हो जाएगा जब आप इसको पढ़ लेंगे, पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो इस टाइप की चीज़ें दी गई है इसमें, बहुत अच्छी बात है। समाज के प्रकार दिए, फिर उसके बाद तो इस इसमें समाज के प्रकार दिए, जैसे स्पेंसर के हिसाब से ये देखिए यहाँ पे तो समाज के प्रकार इन्होंने बताया कि अलग अलग राइटर के हिसाब से बताएँ, तो स्पेंसर के अनुसार कुछ बताए गए हैं, दुर्खीम के अनुसार जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कार्ल मार्क्स हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये दो तो खासकर आपको फाइव मार्क का इलेवन मार्क के हिसाब से तैयार करना चाहिए, कार्ल मार्क्स और दुर्खीम के अनुसार। तो पहली बात तो ये फ्लो चार्ट बना लीजिए समाज के प्रकार। उसके बाद ये स्पेंसर के हिसाब से क्या क्या बोला गया है, सरल समाज क्या है, एक से दो लाइन में आपको लिखना है नोट्स में, ज़्यादा नहीं लिखना है। उसी प्रकार मिश्रित समाज, दोहरा समाज, तिहरा समाज, ये सबका एक एक दो दो पॉइंट में ही लिखना है ताकि ज़्यादा बड़ा ना हो। अब ये विकसित समाज, पूंजीवादी समाज, साम्यवादी समाज क्या होता है आपको ऑलरेडी पता हुआ है, लेकिन आप एक एक लाइन में लिख लीजिए, ऐसी चीज़ लिख लीजिए जो कि आपको नहीं पता है। अब जैसे कि यहाँ मान लीजिए कि जैसे एक समाज क्या होता है, गेमाइन साफ्ट क्या होता है, गेसेल साफ्ट क्या होता है, है ना। हिंदी इंग्लिश में दोनों में लिखेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा। बंद समाज, जड़ समाज, कुछ ऐसे समाज है जो कि जिसके बारे में आपको नहीं पता है, तो उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करके थ्री मार्कर के हिसाब से बनाइए, ठीक है। अब वैसे तो इन्होंने नोट्स के टाइप से ही दिया हुआ है, लेकिन तब भी इसे छोटा कीजिए, क्योंकि ये खुद ये मान लीजिए कि 200-250 पेज की है, तो 200-250 पेज की बुक को तो आप यहाँ से 30 मार्क्स का आने वाला है, तो उसको आप रिवाइज थोड़ी कर पाएंगे, इसी के चक्कर में पूरा दिन भर थोड़ी लगेंगे। तो ये जो 200 पेजेस है ना, इसके 200 पेज को आपको कोशिश करना है कि कम से कम 50 से 70 पेज में आपके नोट्स बन जाए। और अगर फिर जब सिनॉप्सिस बनाएंगे तो कम से कम कोशिश कीजिए कि 5 से 7 पेज में इसके नोट्स, इसके सिनॉप्सिस बन जाए। तो इसी तरीके से आपको तैयारी करना है मेंस की, तो आसानी से काम हो जाएगा, क्योंकि रिवीजन ही होता है। क्योंकि इतना सारा जब पढ़ते हैं, टेस्ट सीरीज लगाते हैं, तो आपका क्या होता है, आपको कुछ चीज़ें याद ही नहीं आती, याद नहीं आती है तो फिर आपको सिनॉप्सिस देखेंगे तभी आपको याद आएगी। तो आपको क्या याद रखना पड़ेगा, जैसे कार्ल मार्क्स के अनुसार समाज कितने प्रकार के होते हैं, पहले तो नंबर देख लीजिए कि 4 प्रकार के होते हैं कि 5 प्रकार के होते हैं। फिर उसके बाद उनके नाम याद होना चाहिए, फिर नाम आपको ऐसे नाम याद कर लीजिए, फ्लो चार्ट में ऐसे लिख के रखिए सिनॉप्सिस में, बात खत्म हो जाएगी। इसके अंतर्गत क्या होता है, ऐसी समाज क्या होता है, आदिम समाज क्या होता है, आपको पता नहीं है क्या, सभी पता है, तो ये आप लिख देंगे। बस सीधा डालिए कार्ल मार्क्स और उसके यहाँ पर टाइप डाल दीजिए कि ठीक है भाई 5 होते हैं तो पाँचों का नाम डाल दीजिए यहाँ पर, और ये सिनॉप्सिस है, ऐसे ही सिनॉप्सिस बनता है। लास्ट में रिवीजन में दिक्कत नहीं आती है। फिर आप लोग जा करके लिख देंगे, आप जितने 5 टाइप अगर उसने बोले कार्ल मार्क्स ने और पाँचों के 5 लिख देंगे तो आपको नंबर भी अच्छे मिलेंगे।
ठीक है, उसके बाद क्या है यहाँ पर है समाज और एक समाज में क्या अंतर है, तो इसके बारे में कुछ दिया हुआ है, तो इसको आप टेबल के फॉर्म में बना करके लिख सकते हैं, है ना। तो इस टाइप के हिसाब से तो बहुत अच्छी बुक है ये, आपको ले लेना चाहिए बिना सोचे समझे। और इसके अलावा और कोई बुक है अगर लेना चाहते हैं आप तो भी ले सकते हैं। जैसे क्या होता है कभी कभी कुछ लोग दोनों बुक लेते हैं, जैसे निर्माण की भी ले लेते हैं, दृष्टि की भी ले लेते हैं। अब कुछ चीज़ें हो सकती है जो दृष्टि में है लेकिन निर्माण में ही है, तो जो थ्री मार्कर और फाइव मार्कर के हिसाब से अगर आपको आगे एग्जाम में, तो अगर आपके पास दोनों बुक है तो आप उसका फ़ायदा उठा लेंगे, है ना। तो इस टाइप की चीज़ें हैं, अगर देख लीजिए पीडीएफ मिल जाती तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर तो पीडीएफ से आप उसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं पर्टिकुलर जो भी चीज़ नहीं है, है ना। तो ये सब चीज़ें देख लीजिए। जैसे भातृदल क्या होता है, इसके ऊपर आ जाएगा थ्री मार्कर में, तो क्या होता है कई लोग लिखना नहीं पा लिख नहीं पाते, है ना। तो ये सब चीज़ें आपको एक एक दो दो बार जब देख लेंगे आप तो आपके दिमाग में सेट हो जाएगा कि क्या लिखना क्या नहीं लिखना। अब देखते हैं कि एक जो फर्स्ट यूनिट थी उसके बारे में इन्होंने क्या है अति लघु उत्तरीय मतलब थ्री मार्कर के हिसाब से क्वेश्चन बना के दिए हुए हैं, ठीक है। तो इतने सारे क्वेश्चन दिए हुए हैं, ये देखिए। तो ये सभी क्वेश्चन कितने इंपॉर्टेंट है। और जैसे ये कार्ल मार्क्स के हिसाब से जो समाज बताए गए थे दुर्खीम के अनुसार, स्पेंसर के अनुसार, तो उसके अंतर्गत जो आपने एक एक पॉइंट में लिखा था, एक एक लाइन में लिखा हुआ था, वो सब यहाँ थ्री मार्कर के हिसाब से पूछ लिया इन्होंने। तो निश्चित तौर पर यहाँ से भी आ जाएगा कई बार, है ना। तो आपको बहुत, जब आप ये नोट्स बनाएंगे इस तरीके से तो आपको बहुत फ़ायदा होना है। आप लघु थ्री फाइव मार्कर के हिसाब से दे दिए कि मुक्त समाज की विशेषता बताइए, आदिम समाज की विशेषता बताइए, सभ्य समाज की विशेषता बताइए, अभी मार्क्स के अनुसार सामंतवादी समाज की प्रमुख विशेषता लिखिए। तो आपको क्या एक लाइन में इंट्रो लिख, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो है इसके बारे में अगर कुछ लिखा हुआ है तो आप पर्टिकुलर लाइन में बुक डाल, बुक का नाम डाल दीजिए, पर्टिकुलर एक बॉक्स बना करके चार पाँच पॉइंट लिखिए और निष्कर्ष लिख दीजिए। तो इसी टाइप से पाँच, अब इलेवन लाइन में आपको क्या लिख सकते हैं, तो इतने ही लिख पाएंगे। चर्चा आप ज़्यादा उसको कोशिश कीजिए कि हर एक आंसर को टू द पॉइंट ही लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी लिखे हुए हैं इलेवन मार्क के हिसाब से, है ना, जो कि दो पेज में चला जाएगा, ठीक है। तो उसी हिसाब से देखिएगा इन्हें, तो क्वेश्चन लिखिए कॉपी में, उसके बाद यहाँ से क्वेश्चन लिख लीजिए, पीछे जा कर के आप जो बुक है उसमें से आंसर बनाने की कोशिश कीजिए। अब जब आंसर बना लेंगे रफ कॉपी में बन जाएगा तो उसका फेयर करने की कोशिश कीजिए उसको, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं कि फोर्टीन यूनिट है, इसमें मध्य प्रदेश की जनजाति है, तो ये लिया गया, इसके बीच का क्यों छोड़ दिया गया, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा बन जाएगा और एक ही यूनिट से आपको समझ में आ गया होगा कि बुक कैसी है, क्या करना है, लेना है या नहीं लेना है, तो बिल्कुल ले लीजिएगा, कोशिश कीजिएगा। अब जैसे मध्य प्रदेश की जनजातियां हैं, ये एक यूनिट है इसमें, तो मध्य प्रदेश की जनजाति के बारे में कौन से राइटर ने क्या कहा है, सास डी एन मजुमदार ने क्या कहा है, तो उसके बारे में लिखा हुआ है, स्थिति क्या है, कहाँ कौन सी जनजाति पाई जाती है, कौन सी नहीं पाई जाती, परसेंटेज कहाँ ज़्यादा है, नृत्य क्या है, विशेषताएं क्या है जनजातियों की, है ना, उनकी समस्याएं क्या है, उनके संबंध में कोई योजना चलाई जा रही क्या, तो वो आप देख सकते हैं।
और कौन कौन सी जनजातियों में किस प्रकार की प्रथाएँ प्रचलित है वो देख सकते हैं, ठीक है। अपहरण विवाह जैसे गोंड में हो गया, ठीक है, पर्टिकुलर। और इसके अलावा क्या है, इन्होंने पर्टिकुलर हर एक जनजाति के ऊपर अच्छा खासा जो भी जानकारी देनी थी वो दी हुई। जैसे भील जनजाति के ऊपर देख लेते हैं कि इलेवन मार्क के हिसाब से आ गया कि भील जनजाति के ऊपर टिप्पणी कीजिए, संक्षिप्त में विवरण दीजिए, ऐसा बोल दिया। तब आपको क्या करना है, भील जनजाति के बारे में बताना है थोड़ा बहुत कि भाई भील शब्द की उत्पत्ति किससे हुई और किस परिवार से संबंधित है और किस क्षेत्र में पाई जाती है, और अगर कोई बुक है किसी राइटर की उसमें अगर उल्लेख मिलता है तो आप ज़रूर बताना है आपको। इसके बाद आपको उसकी विशेषताएं करके लिखते हैं topic, तो सीधा विशेषताएं डाल करके आप सीधा सीधा एक एक दो दो लाइन में बताएंगे शारीरिक विशेषता क्या है, भौगोलिक वितरण क्या है। भौगोलिक वितरण जैसे बताएंगे आप तो वहाँ पर आपको मैप डालना जरूरी है मध्य प्रदेश का, ठीक है। मध्य प्रदेश का मध्य प्रदेश का मैप डाल देंगे, भील की जनजाति की स्थिति बता देंगे, थोड़ा सा जिले वाला लिख देंगे यहाँ पे, तो आपको ज़्यादा फायदा होगा उससे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या उपजातियाँ बताना है, एक लाइन में सीधा बताएंगे उपजातियाँ, सामाजिक संरचना कैसे बताएंगे उसकी सामाजिक संरचना, फिर उसमें बताएंगे कि भाई को ग्राम का मुखिया कौन होता है कौन नहीं होता है, पंचायत होती है कि नहीं होती है वहाँ पर, ठीक है। तो फिर उसके बाद आवास स्थल, रहन सहन, भोजन, आर्थिक स्थिति क्या है उनकी, कृषि करते हैं क्या, स्थानांतरित कृषि तो नहीं करते, झूम कृषि, धार्मिक विश्वास परंपराएं क्या उनकी, तो ये सब चीज़ें दी गई है इसमें, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से बहुत अच्छी बुक है, आप ले सकते हैं। अब जैसे ये देखिए करंट के अफेयर के हिसाब से दा दापा प्रथा हेतु साथीदार अभियान चलाया गया है अक्टूबर 2016 में, तो आप ये भी देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर नहीं भी लिख रहा था लिखा रहता करंट अफेयर के हिसाब से, तो आपको नोट कर लेना चाहिए उसमें जब भी आप नोट्स बनाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो था हमारा इस बुक को लेकर के। वीडियो कैसा लगा है आप बताइएगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि अब हम हर एक बुक को उठाने वाले हैं और कोशिश करने वाले हैं कि आपको 2020 का जो मेंस देना है उसके हिसाब से आपको बुक का कंटेंट बता दीजिए कि कौन कौन से बुक से आप कौन कौन सा topic कवर कर सकते हैं। अगर आपके पास पहले से कुछ बुक्स हैं अवेलेबल तो आपको नई बुक्स लेकर के पैसा बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है और उस बुक को पढ़ने में अपना समय बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ ही बुक लीजिएगा, जैसे samajshastra, लोक प्रशासन की बुक लेनी है, राजनीतिक विचारक की बुक लेनी है, ऐसे कौन कौन सी बुक है जो आपको लेनी चाहिए। और अगर आपने 2019 का मेंस दिया हुआ है ऑलरेडी और या फिर आपने उसके हिसाब से कंटेंट खरीद के रखा था मेंस के लेवल का, तो आपको अलग से कुछ नहीं लेना है, क्योंकि नोट्स कलेक्ट कलेक्ट करना ही नहीं है यहाँ पर, नोट्स को पढ़ना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आप दुनिया भर का आप नोट्स खरीद के अलमारी भर लेंगे अपनी, लेकिन उसको पढ़ ही नहीं पाएंगे तो कोई उसका फ़ायदा नहीं। तो आपको करना क्या है, नोट्स मत खरीदिए, जितने की ज़रूरत है उतना खरीदिए और अपना सेल्फ नोट्स बनाइए। फिर नोट्स के बाद उसका सब नोट्स बनाइए, सिनॉप्सिस बनाइए, ठीक है, जो कि लास्ट में आपको रिवीजन में फ़ायदा पहुंचाएगा। और टेस्ट सीरीज अभी से लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप पहले अपना सिलेबस कंप्लीट कीजिए। अगर आप नए हैं और अगर आपको फर्स्ट टाइम मेंस देने जा रहे हैं तो आप अपना सिलेबस कंप्लीट कीजिए। आपके पास उसके नोट्स है कि नहीं है, नोट्स बनाइए दिन रात बैठ करके, जल्दी से जल्दी प्री का रिजल्ट आने से पहले आपको कोशिश कर लीजिए कि जो topic नए हैं उनका तो कम से कम नोट्स बना के रखें। जैसे पेपर थ्री में कुछ जुड़ा हुआ है है ना, अब पेपर टू में तो पेपर थ्री की कुछ चीज़ें शिफ्ट कर दी गई है, ट्रांसफ़र किया गया है, कुछ एडिशनल नहीं मिलेगा आपको राजनीतिक विचारक चिंतक के अलावा, है ना। सोशोलॉजी मिल जाएगा, लोक प्रशासन मिल जाएगा। तो पेपर टू में ही इस्टेब्लिशमेंट हुआ है जो कुछ हुआ है, बाकी तो ऑलरेडी जितने भी topic थे वो सब वैसे ही है। अब ऐसे की बात कर लेते हैं तो ऐसे में कुछ कुछ topic जोड़ दिए गए हैं और उन्होंने topic बताए हैं कि भाई इस topic से ही पूछा जाएगा, इस topic से ही पूछा जाएगा। तो आप उसके लिए एक पर्टिकुलर बुक ले सकते हैं और डेली हर एक संडे अगर आप एक ऐसे लिखेंगे, कुछ कोट याद करते रहेंगे तो आपका काम होता रहेगा। तो थॉट बिल्डिंग करनी है, थॉट प्रोसेसिंग करनी है, तो उस हिसाब से आप ऐसे आसानी से लिख लेंगे, ठीक है। तो इसके बाद हम एक इसके बाद हम जाएंगे लोक प्रशासन का वीडियो कि लोक प्रशासन के लिए कौन सी बुक लेनी है आपको, दृष्टि की लेनी है, निर्माण आईएएस की लेनी है, ठीक है, वो बता देंगे आपको। इसके अलावा राजनीतिक विचारक के लिए कौन सी बुक अच्छी है, पेपर वन, पेपर two, paper three, कौन कौन से topic के लिए कौन कौन सी बुक लेनी है, कौन सी बुक नहीं लेनी है, वो सब आपको बताएंगे, ठीक है। तो thank you so much for watching.